Hey guys, welcome to Exampur. हम हैं कलम से क्रांति, मैं पूर्णिमा गौर स्वागत करती हूँ आप लोगों का biology की क्लास में। तो कैसे हैं आप सभी, जल्दी से मुझे बताएंगे। Good morning Kunal Shakya ji, Sudhir Yadav ji, Robert Ravi Rajput ji, Ashwini Saini ji, Zoya ji. Okay, you are on time, very good. चलिए तो आ, अब हम यहाँ पे बात कर रहे थे किसकी। देखो लास्ट लेक्चर के अंदर हम लोगों ने ब्लड कैपिलरीज की बात करी थी, यानी कि जो ब्लड से रिलेटेड जो भी हमारी चीज़ें हमने उसके बारे में बात करी थी, ठीक है। तो अब ये देखो, ये हमारी एक आर्टरी थी और ये हमारी एक वेन थी। इनके बीच में ये खुद काफ़ी ज़्यादा मोटी ट्यूब्स हैं, ये इनके बस की नहीं है, वो जो आपके माइक्रॉन्स में जो सेल्स होते हैं उनके आसपास जाके उनसे एक्सचेंज करना। तो इन्होंने अपनी छोटी छोटी क्या बना दी हैं, ब्रांचेस बना दी हैं, और उन ब्रांचेस को हम क्या बोलते हैं, उनको हम ब्लड कैपिलरीज या फिर सूक्ष्म रक्त केशिकाएं बोलते हैं। ये चीज़ हम ऑलरेडी पढ़ चुके थे। अब हम आगे जब बात करते हैं किस चीज़ की, कि रक्त केशिकाओं के बाद हम लोग पढ़ रहे थे open and closed circulatory system, जिसके अंदर मैंने बताया था कि जहाँ पे भी जो आपका ब्लड है वो इस पूरे के पूरे एक ट्यूब के अंदर ही, यानी कि आपका एक जो पूरा प्रोसेस चल रहा है जब इसी के अंदर घूमता है तो हम इसको क्या बोलते हैं कि ये है आपका कैसा सर्कुलेशन, ये है आपका क्लोज्ड सर्कुलेशन, जहाँ पे जो आपका ब्लड है वो सिर्फ और सिर्फ इन्हीं केशिकाओं के, इन्हीं ट्यूब्स के माध्यम से बहता है, ठीक है। चाहे वो आर्टरी हो, चाहे वो वेन हो, चाहे वो ये केशिकाएं हों, धमनी रक्त, धमनी शिरा या केशिका हो, ठीक है। लेकिन अगर इनमें से कुछ भी एक चीज़ एब्सेंट है और रक्त क्या कर रहा है वो पूरे में फैल जा रहा है, तो हम उसको क्या बोलते हैं, तो हम उसको बोलते हैं क्या कि ये हमारा ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम है, जैसा कि इसके अंदर था, कॉकरोच के अंदर था। फिर हमने देखा था फिशेस के अंदर और एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स और बर्ड्स और मैमल्स के अंदर कितना ब्लड होता है, मतलब आ, कैसा वो हार्ट होता है, ठीक है। अच्छा, हार्ट के बाद मैं आपको सिंगल सर्कुलेशन और डबल सर्कुलेशन समझा रही थी, ठीक है। अच्छा, अब ये सिंगल सर्कुलेशन और डबल सर्कुलेशन की जब मैं बात करती हूँ तो ये क्या चीज़ में आता है। सिंपल सी चीज़ एक ध्यान रखिएगा, जिनके अंदर भी दो चैम्बर का हार्ट होगा वहाँ पे सिर्फ सिंगल सर्कुलेशन होगा, क्योंकि एक आर्ट्रियम और एक वेंट्रिकल से ब्लड को पास ऑन होना है। लेकिन जब हम बात करते हैं जिसके अंदर एक दो से ज़्यादा चैम्बर का हार्ट होगा ना, उसके अंदर कैसा होगा, उसके अंदर होगा डबल सर्कुलेशन, यानी कि ब्लड को दो बार जाना पड़ता है। जैसे यहाँ से देखिए, मान लीजिए यहाँ पे आपका ऑर्गन है, ठीक है, इस ऑर्गन से आपका ब्लड पहले हार्ट में गया, फिर वो लंग्स में प्योरीफाई होने गया, लंग्स से वापस आता है वो हार्ट में और हार्ट से फिर आएगा ऑर्गन के पास। ये पूरा प्रोसेस क्या है, इसमें जो आपका पूरा ब्लड है वो वापस इस ऑर्गन, जब ऑर्गन से निकला और वापस इस ऑर्गन में आया तो इसको हार्ट में दो बार जाना पड़ा, तो इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, डबल सर्कुलेशन बोलते हैं। आप सभी को इतनी बातें समझ में आई होंगी, आप सभी को ये सब बातें समझ में आई होंगी, थोड़ा सा जल्दी बताएंगे मुझे। गुड मॉर्निंग गौरव यादव जी, शत्रुघ्न शर्मा जी, सूरज जी, अतुल गुप्ता जी, बबलू कुमार जी, ठीक है। तो कृष्णमणि उपाध्याय जी नमस्ते, शिवांग जी गुड मॉर्निंग। चलिए, तो अब हम यहाँ पे आगे जो बात कर रहे थे किस चीज़ की, कि आपको ये इतनी चीज़ें समझ में आ चुकी है, अब आपको अच्छे से डबल और सिंगल सर्कुलेशन का फ़र्क समझ में आ गया है। जय हिंद नितेश कुमार जी। तो यहाँ पे आता है कि किसके अंदर कितने कक्ष का हार्ट है, तो किसके अंदर कैसा सर्कुलेशन होगा। अगर मैं आपसे पूछूं फिश के अंदर कैसा सर्कुलेशन होगा, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है यहाँ से, फिश के अंदर कैसा सर्कुलेशन होगा, फिश के अंदर कैसा सर्कुलेशन होगा, आप बोलोगे इसके अंदर सिंगल सर्कुलेशन होगा। क्यों? क्योंकि इसके अंदर दो कक्षीय हार्ट है, ठीक है, इसके अंदर दो कक्षीय हार्ट है, तो इस वजह से इसके अंदर कैसा सर्कुलेशन, सिंगल सर्कुलेशन। अगर मैं आपसे उभयचर सरीसृप यानी कि आपका एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स का पूछूं, तीन कक्ष का हार्ट है, तो इनके अंदर कैसा सर्कुलेशन होगा, डबल सर्कुलेशन, दो बार हार्ट में ब्लड जाता है, ठीक है। और फिर अगर मैं बर्ड्स की यानी कि एव्स की और आपके दूसरे क्या मैमल्स की बात करूँ, स्तनपाइयों की बात करूँ, तो वहाँ पे भी डबल सर्कुलेशन होता है, ठीक है। अच्छा, अब इतनी चीज़ें आप लोगों को ये समझ में आ चुकी हैं, तो अब हाँ एक और चीज़, ये काफ़ी बार क्वेश्चन आता है कि ऐसे कौन से ऑर्गेनिज्म है जिनके पास एक से ज़्यादा हृदय है, यानी कि हम लोग तो ऐसे हैं कि जिनके पास सिर्फ एक ही हार्ट है, लेकिन कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स भी हैं जिनके पास एक से ज़्यादा हार्ट होता है, तो वो कौन कौन से हैं? तो पहला आता है अर्थवॉर्म, जिसको हम केचुआ बोलते हैं, ठीक है। दूसरा क्या आता है आपका ऑक्टोपस। ऑक्टोपस मतलब अष्टभुजी, आपने देखा होगा ना इस तरह का ये ऑक्टोपस होता है जिसके इस तरह से आठ हाथ होते हैं, मतलब आठ लिम्स होते हैं, आठ पैर होते हैं, तो वो क्या है आपका अष्टभुजी या ऑक्टोपस होता है। फिर नेक्स्ट आती है आपकी हैगफिश। ये आपकी एक ऐसी मछली है जो क्या करती है, जो आपका क्या स्लाइम, स्लाइम मीन्स बहुत ही चिपचिपा सा एक पदार्थ निकालती है, वो करती है ये, ठीक है। तो इन तीनों के अंदर क्या है, एक से ज़्यादा हृदय हैं। वैसे अगर मैं बात करूँ तो पाँच चार तीन, ऑक्टोपस के पास चार हृदय हैं, अर्थवॉर्म के पास पाँच और हैगफिश के पास तीन हृदय हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे बात करती हूँ मैं किस चीज़ की, कि हार्ट की। देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारे पूरे बॉडी के अंदर वो है एक तो हार्ट और दूसरा है ब्रेन। इनमें से कोई भी चीज़ अगर डैमेज हो जाए ना तो इंसान मृत घोषित हो सकता है, ठीक है। यानी कि अगर आप देखिए किसी का हार्ट जो है, हार्ट का काम क्या है, हार्ट का काम है पंप करना। आप कोई भी ये नहीं कहेगा कि जो है मैम इससे तो मतलब आ, ये तो सिर्फ पंपिंग नहीं, इससे तो देख के प्यार भी हो जाता है, ये भी होता है, वो भी होता है, तो वो सब बातें हैं बच्चे फालतू की। सिंपल सी चीज़, हार्ट क्या है, एक पंपिंग ऑर्गन है, इसके अलावा और कुछ नहीं है। जितने भी ये गाने बना रखे हैं ना फिल्मों के अंदर कि जो है हाँ भाई सब कुछ दिल से स्टार्ट होता है, तो बिल्कुल गलत है भाई साहब। यहाँ देखो इसका काम है सिर्फ पंप करना। किस चीज़ को पंप करेगा? पंप करेगा ये ब्लड को। हमारे शरीर के अंदर एक इकलौता ऐसा ऑर्गन है जहाँ पे क्या हो रहा है, जहाँ पे आपका आ, क्या चीज़ है, क्या बोलते हैं, पंपिंग होती है, ठीक है। हमारे ब्लड एक ऐसा ऑर्गन है जो पूरे शरीर के हर एक ऑर्गन को कनेक्ट करता है, तो उस ब्लड को हर हर जगह तक पहुंचाने के लिए कुछ वो भी तो मिलनी चाहिए ना, एनर्जी भी तो मिलनी चाहिए ना, धक्का भी तो मिलना चाहिए ना। तो वो धक्का कौन करता है, वो धक्का कौन देता है, हार्ट देता है। जैसे आप आपके घर में मोटर लग रही होगी, तो जब आपको अपने घर में आपको मोटर से पानी छत के ऊपर जो टैंक होता है उसमें पहुंचाना होता है, तो आप क्या करते हो, तो आप जो है उस मोटर को ऑन करते हो, मोटर क्या करती है, उस पानी को खींचती है और खींच के जो उसको प्रेशर से कहाँ भेजती है, ऊपर भेजती है। नहीं तो पानी की मजाल है अपने आप ऊपर चला जाए, नहीं ना, वो मोटर के प्रेशर की वजह से जाता है ना। उसी तरह से हमारे बॉडी के अंदर जितने भी ऑर्गन्स हैं वहाँ तक जो है वो ब्लड पहुँच पाए आर्टरीज के थ्रू, इसलिए आपका क्या है, ये हार्ट जो है वो मोटर का काम करती है, ठीक है। अच्छा, दूसरी चीज़ क्या आती है, हार्ट जो है ना एक मस्कुलर ऑर्गन है, एक पेशी अंग है। पेशी अंग होने का मतलब क्या, यहाँ पे ना मांसपेशियाँ इस्तेमाल हो रही हैं। हमारे हार्ट के अंदर कोई हड्डी नहीं होती है, ये जो सारी चीज़ें बनी हुई हैं ये सब किस चीज़ की बनी है, ये सब पेशियों की बनी है, मांसपेशियों की बनी है। अच्छा, हमारा जो हार्ट होता है ना वो एक मुट्ठी के बराबर होता है। अगर आप अपनी मुट्ठी बनाएं, एक बार अपने हाथों को एकदम मोड़ के मुट्ठी सी बना लें, तो लगभग उतना ही साइज़ है आपके हार्ट का। और ये लोकेटेड कहाँ है, ये आपके हार्ट जो है शरीर के मिडल में। आप कहोगे मैम फिर ऐसा क्यों कहते हैं कि जो है दिल जो होता है वो इंसान के बाईं तरफ होता है, तो देखो ये आपका सेंटर है, ठीक है, यहाँ पे आपका हार्ट लोकेटेड है। लेकिन ये जो हार्ट है ना इसका ओरिएंटेशन थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ होता है, थोड़ा सा ये आ, क्या बोलते हैं, बाईं तरफ झुका हुआ होता है, इसीलिए इसको हम बोलते हैं कि जो हमारा हार्ट है वो दाईं बाईं तरफ है, ठीक है। तो सिंपल सी चीज़, आपका हार्ट जो है वो होता मिडल में है, लेकिन उसका ओरिएंटेशन थोड़ा सा वो थोड़ा सा टिल्टेड है लेफ्ट की तरफ, इसीलिए उसको हम लेफ्ट में बोलते हैं, ठीक है। लेकिन एक्चुअल लोकेशन क्या है, मिडल में। दूसरी चीज़ क्या कि जो हार्ट है, ये हार्ट जो है ना कुछ स्पेशल मसल्स का बना होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, कार्डियक मसल्स या फिर हृदय की पेशियां बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम इसको, हृदय की पेशियां बोलते हैं, कार्डियक मसल्स बोलते हैं। देखो सिंपल सी चीज़, हमारे शरीर के अंदर ना तीन तरह की मसल्स हैं। कौन सी, एक है स्ट्राइटेड मसल्स, एक है कार्डियक मसल्स और एक है आपकी इनवॉलेंट्री मसल्स। तो यहाँ पे ये जो कार्डियक मसल्स है ना, ये स्पेशल स्पेशल आपको सिर्फ और सिर्फ कहाँ मिलेंगी, आपके हार्ट के अंदर ही मिलेंगी, ठीक है। तो इसीलिए ये स्पेशल मसल्स कौन सी होती हैं, कार्डियक मसल्स। वैसे भी आपने हृदय की स्टडी को पढ़ा ही है, जब मैंने ये चैप्टर स्टार्ट किया था तो मैंने आपको एक वर्ड पढ़ाया था कार्डियोलॉजी। अभी कमेंट्स देखूंगी, पहले एक बार इसको समझ लो। कार्डियोलॉजी, कार्डियोलॉजी मीन्स क्या, कार्डियो मीन्स हृदय और लॉजी मीन्स स्टडी। तो जब आप हृदय की स्टडी करते हो तो वो कार्डियोलॉजी। तो इसीलिए अगर कार्डियो शब्द किसी के साथ भी लग जाए, जैसे कार्डियक मसल, तो इसका मतलब क्या, वो मसल्स जो आपके हृदय में हैं, ठीक है। कार्डियोग्राफी मीन्स वो ग्राफ जो आपके हृदय के पूरे एक्शंस को दिखा रहा है, ठीक है। तो ये क्या हुआ, आप वर्ड को तोड़ के उसके साथ अगर रूट वर्ड्स को समझ जाए तो आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। अब यहाँ पे जब हम हार्ट की बात करते हैं तो इसके अंदर चार चैम्बर्स होते हैं, ऊपर दो चैम्बर्स और नीचे दो चैम्बर्स, ठीक है। अगर मैं ऊपर के दो चैम्बर्स की बात करूं तो ऊपर वाले दो जो, जो दो चैम्बर्स होते हैं इनको हम आलिंद बोलते हैं। क्या बोलते हैं, आलिंद बोलते हैं या फिर ऑरिकल बोलते हैं या फिर आर्ट्रियम बोलते हैं, ठीक है। या फिर हम इनको क्या बोलते हैं, आर्ट्रियम बोलते हैं। और जो नीचे वाले होते हैं इनको हम निलय बोलते हैं या फिर वेंट्रिकल बोलते हैं, ठीक है। इतनी बातें सभी को समझ में आई, सिर्फ अभी तक मैंने चार चैम्बर्स की बात बताई। Very good study of heart SSB के लिए भी है, बिल्कुल अजय प्रताप सिंह जी, हेलो अंकित शुक्ला जी, बिल्कुल ठीक। हाँ, कार्डियक एक्सरसाइजेज होती हैं, बिल्कुल ठीक। अ, गौरव यादव जी, इस चीज़ को मैं ऑलरेडी क्लैरिफाई कर कर चुकी हूँ कि एंजियोलॉजी जो होता है, एंजियोलॉजी वो आपके हार्ट के अंदर जो ये ट्यूब्स होती हैं जो आपने कल पढ़ी है ना, शिराएं धमनियाँ, इनकी स्टडी, यानी कि इनके अंदर अगर कुछ भी गड़बड़ हो जाती है तो वहाँ पे एंजियोलॉजी यूज़ होता है, ठीक है। प्रिंस कुमार जी, क्या ए एन एस मतलब आंसर किस चीज़ का देना है, हार्ट को एनर्जी कहाँ से मिलती है? हार्ट को एनर्जी आपकी कोशिकाओं से मिलती है। और हार्ट की अगर मैं ब्लड सप्लाई की बात करूं तो अभी हम पढ़ेंगे क्या कि जो आपका हार्ट होता है उसको जो ब्लड सप्लाई मिल रही है वो कोरोनरी आर्टरी की वजह से मिल रही है, ठीक है। वहाँ भी पहुँचेंगे, रुक जाओ, एक एक करके पहुँचेंगे, ठीक है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, बहुत सही बच्चे, चलो। और हार्ट की स्पेलिंग हार्ट लिखेंगे, हर्ड नहीं लिखेंगे, सुनना नहीं है, ठीक है, बिल्कुल ठीक। चलिए फिर कोई डाउट नहीं है आप लोगों का, तो अब हम आगे चलते हैं। अब मैं आप लोगों से आगे यहाँ पे बात बताती हूँ किस चीज़ की, कि ये जब हम हार्ट की बात कर रहे हैं, ये जो हम पूरे हार्ट की बात कर रहे हैं, इस हार्ट के अंदर मैंने आपको लोगों को बता दिया कि भैया ऊपर दो चैम्बर्स हैं, नीचे दो चैम्बर्स हैं, लेकिन बाकी क्या इसके अलावा भी और कुछ है क्या? तो मैं कहूँगी यस, इसके अलावा भी और चीज़ें हैं, ज़रा उसको भी जानते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे एक मिनट, यहाँ पे देखिए इस डायग्राम को, इसके अंदर आपको ये हार्ट दिख रहा है। हमारा हार्ट का जो शेप होता है ना कुछ इस प्रकार का होता है, जो हम ऐसा बनाते हैं ऐसा बिल्कुल नहीं होता, ठीक है। और जो मैंने स्क्वायर बनाया था वैसा भी नहीं होता। एक्चुअल में हार्ट का शेप ये होता है, लेकिन लेकिन आपको वो सिंप्लीफाइड डायग्राम से ही याद रखना है, ठीक है। लेकिन अभी मैं यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें दिखा रही हूँ, प्लीज़ इसको ध्यान दीजिएगा कि ये जो आपका हार्ट होता है ना, इस हार्ट के अंदर चार वॉल्व्स पाए जाते हैं, चार फाटक पाए जाते हैं। मैंने कल आप लोगों को फाटकों के बारे में बताया था, ठीक है। हमने कल आपको फाटकों के बारे में बताया था। तो फाटक क्या थे? जब आप घर से कुछ सामान लाना भूल जाते हो और वापस जाने की सोचते हो तो बीच के अंदर, मतलब रास्ते में जो आपको पुलिस वाले मिलते हैं वो क्या है, वो फाटक का काम कर रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या है यहाँ पे, ये आपका मान लीजिए ये पहला ये वाला जो सेक्शन है ना, इससे नीचे वाले सेक्शन में जाने के लिए, यहाँ जाने के लिए बीच में एक फाटक लगा हुआ है। इसको हम क्या बोलते हैं, ट्राइकस्पिड वॉल्व बोलते हैं। क्यों बोलते हैं इसको ट्राइकस्पिड वॉल्व? क्योंकि इसके अंदर तीन फ्लैप लगे होते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है कि आ, क्या लगे होते हैं इसमें, तीन फ्लैप लगे होते हैं, तीन इसमें झिल्लियाँ लगी होती हैं, इसी वजह से इसको ट्राइकस्पिड वॉल्व बोलते हैं, ठीक है। अब इधर वाला, ये जो आपका लेफ्ट वाला साइड है, मैंने कल क्या बताया था, लेफ्ट राइट कैसे देखोगे, आपके सामने जो कोई भी खड़ा है, मान लीजिए उसका दिल निकाल के आपने बोर्ड पे चिपका दिया या आपने फ़ोन की स्क्रीन पे चिपका दिया, तो वो क्या हुआ आपका, वो आपका हार्ट हुआ। तो उसका ये इंसान ऐसे खड़ा था आपके सामने, ठीक है, इसका हार्ट आपने इधर निकाला, तो ये इंसान का राइट हैंड साइड ये था ना, तो हार्ट का भी राइट हैंड साइड यही होगा और लेफ्ट हैंड साइड ये होगा, ठीक है। तो अब क्या होता है कि जो राइट हैंड साइड में जो आपकी आर्ट्रियम यानी कि आलिंद और निलय को जोड़ने वाली जो वॉल्व है, जो फाटक है, उसको हम क्या बोलते हैं, ट्राइकस्पिड वॉल्व। हिंदी में भी ट्राइकस्पिड वॉल्व ही बोलेंगे, ठीक है, फाटक वाटक मत बोलिएगा, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या कि इधर जो आपके लेफ्ट साइड में जो होता है इसको हम बाइकस्पिड वॉल्व बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं हम इसको, बाइकस्पिड वॉल्व या फिर बायां फाटक। आप इसको ऐसे याद रखेंगे, बाईं तरफ बाइकस्पिड वॉल्व होता है। इसको माइट्रल वॉल्व भी बोला जाता है, उतना डीप में मत जाइए, आप बस सिर्फ नाम ध्यान रखिए बाइकस्पिड वॉल्व, उससे ज़्यादा मत सोचिएगा, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट चीज़ क्या कि अब यहाँ से ये जो आपका लेफ्ट वाला आर्ट्रियम है, वेंट्रिकल है, इससे ऑर्टा निकलती है। इससे क्या निकलती है, ऑर्टा निकलती है। ऑर्टा मीन्स क्या, महाधमनी, जिसकी हमने अभी बात करी थी। तो महाधमनी जब निकलती है तो महाधमनी जो होती है उसके अंदर भी एक फाटक लगा हुआ होता है, ठीक है। और इधर जो आपका ये राइट वाला वेंट्रिकल है, राइट वाला निलय है, इसमें से भी एक धमनी निकलती है जिसको हम पल्मोनरी धमनी बोलते हैं, जो आपके लंग्स तक जाती है, जो आपकी दूसरी सबसे बड़ी धमनी है। तो ये जो है ये कहाँ जाती है, आपके लंग्स तक जाती है, इसमें भी एक फाटक है, ठीक है। तो आपको यहाँ चार फाटक दिख रहे हैं, एक है ट्राइकस्पिड, एक है बाइकस्पिड। फिर आपको एक फाटक ये दिखा, एक फाटक ये दिखा, तो जो दोनों कहाँ हैं आपकी आर्टरीज के मुहाने पर एकदम स्टार्टिंग में है, ठीक है। तो ये क्या हुआ आपका, ये चार फाटक हुए आपके हार्ट के अंदर। अब इसको ज़रा सिंप्लीफाइड डायग्राम में देखते हैं।
ये आपका हार्ट, ठीक है, ये आपका हार्ट है। इस हार्ट के अंदर मैंने आपके चार फाटक बनाए हैं। अभी रुक जाइए, मैं आप सभी के कमेंट्स जो है एक साथ देखूंगी, ऐसे अभी देखूंगी नहीं मैं आपके कमेंट्स, पहले एक बार समझा दो इसे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, ये आपका हार्ट है, इस हार्ट से आपके दो ट्यूब्स जा रहे हैं और दो ट्यूब्स आ रहे हैं, ठीक है। तो ऊपर वाला जो कमरा है, मान लीजिए आपका एक घर है, उस घर के अंदर चार कमरे हैं, तो उस चार कमरे जो हैं उनको ही हम देख रहे हैं। तो आपका जो सबसे ऊपर वाला कमरा है, मतलब जो यहाँ पे इस डायग्राम में जो हमें ऊपर की साइड कमरा दिख रहा है, ये इस कमरे को हमने क्या बोला, राइट ऑरिकल बोला या आर्ट्रियम बोला, यानी कि दायां आलिंद बोला इसे। और ये जो इधर है ये वाला, इसको हमने क्या बोला, लेफ्ट आलिंद, यानी कि बायां आलिंद बोला, ठीक है। इधर ये जो नीचे की तरफ है, जो आपके नीचे वाले कमरे यानी कि जो नीचे वाला जो कक्ष है, उससे जो बाहर ट्यूब निकल रही है, ये है आपकी, ये आपका जो कमरा है, इस कमरे का नाम है राइट वेंट्रिकल, ठीक है, या फिर राइट आपका कौन सा, दायां आपका निलय, ठीक है। और नीचे जो आपकी ये ट्यूब निकल रही है, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं पल्मोनरी आर्टरी, यानी कि कौन सी धमनी, फुफ्फुसीय धमनी, ठीक है। अच्छा, ऊपर ये जो ऑरिकल के अंदर जो ट्यूब आ रही है, ये है आपकी कौन सी, वेना कावा, ठीक है। ये क्या है आपकी, वेना कावा है, बिल्कुल बिल्कुल, महाधमनी पूरे ब्लड सेल तक लेके जाती है, ठीक है, बिल्कुल सही है। तो वेना कावा है यहाँ, वेना कावा क्या करेगी, सारे बॉडी से ब्लड लाके इसमें डालेगी राइट ऑरिकल में, ठीक है। वेना कावा ने क्या किया, सारा जितने भी आपके बॉडी के ऑर्गन्स थे वहां से ब्लड इकट्ठा किया और ब्लड ले आई कहाँ, राइट ऑरिकल यानी कि दाएं आलिंद में, ठीक है। दाएं आलिंद से ये फाटक खुला, जब यहाँ पे प्रेशर ज़्यादा हो गया ना तो ये फाटक खुला, फाटक खुलते ही क्या हुआ, फाटक खुलते ही आपका ब्लड चला गया किसमें, बाएं दाएं निलय में, नीचे वाले कमरे में चला गया। फिर नीचे वाले कमरे को पिचकाया जाता है, दबता है, यहाँ पे भी प्रेशर बढ़ा और यहाँ से वो इस तरह से ऊपर कुछ धमनी सी दिख रही थी ना ब्लू कलर की, तो वो जो थी वो आपकी ये वाली धमनी है। इसके अंदर क्या होगा, सारा इम्प्योर ब्लड, देखो जो वेना कावा है वो इम्प्योर ब्लड लेके आ रही है, कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड लेके आ रही है, ठीक है। तो ये जो पल्मोनरी आर्टरी है ये सारे इम्प्योर ब्लड को कहाँ ले जाएगी, लंग्स के पास ले जाएगी।
ठीक है, लंग्स इसको प्योरीफाई करेंगे, आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं रेस्पिरेशन। और लंग्स जब इसको प्योरीफाई कर देते हैं तो यहाँ से एक धमनी आ रही है, एक शिरा आ रही है जिसका नाम क्या है, पल्मोनरी शिरा, यानी कि फुफ्फुसीय शिरा, जिसको हम पल्मोनरी वेन बोलते हैं। वो लाएगी अपना सारा ब्लड और बाएं आलिंद में डाल देती है, लेफ्ट ऑरिकल में डाल देगी। फिर यहाँ पे ये फाटक खुलेगा और ये फाटक खुल के क्या करेगा, सारा ब्लड नीचे वाले सेक्शन में डाल देगा। फिर जब यहाँ पे प्रेशर बढ़ता है तो ब्लड कहाँ जाएगा आपका, ऑर्टा में जाएगा, और ऑर्टा से यानी कि महाधमनी से सारे के सारे बॉडी ऑर्गन्स तक पहुँच जाएगा। इतनी बात सबको समझ में आई? नहीं आई हो तो बताइए, मैं एक बार दोबारा समझाऊंगी इसे। जल्दी से बताइए, जल्दी से। Thank you so much Ravi Rajput ji. Hmm, semi lunar valve बोलते हैं उसे, बिल्कुल सही, क्योंकि वो अर्ध अर्ध चंद्राकार दिखती हैं, ट्राइकस्पिड वॉल्व होती है वो, ठीक है। राम राम नीरज पांडे जी, पेसमेकर अजय प्रताप सिंह जी वहाँ पे भी पहुँचेंगे, अभी रुक जाइए। अभी तो मैंने इसमें ना सिर्फ आपको एक वर्किंग बताई है, अभी तो इसके अंदर और भी चीज़ बतानी है, रुक जाओ अभी। पहले मुझे ये बताओ, ये बेसिक समझ में आया आपको? महाधमनी से धमनी में, बिल्कुल सही, महाधमनी से बाकी धमनियों में जाता है। आर्मी जीडी के लिए बैच कौन सा है? आर्मी जीडी के लिए अभी I think so कोई और बैच नहीं है, आप अभी इसी में पढ़ लीजिए, नहीं तो वैसे हमारे सीडीएस के बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं, आप सीडीएस वाले में भी पढ़ सकते हैं। ओके, कोई दिक्कत नहीं जोया जी, चलिए। गौरव जी कमेंट समझ नहीं आया? Clear clear clear, okay. Rahul Kumar ji क्या नहीं समझ में आया, क्यों रो रहे हैं आप? <laughs> अच्छा समझ नहीं आया, कोई बात नहीं, ठीक है, ओके। चलिए तो अब हम दोबारा इसको समझते हैं एक बार। देखो इस बार मैं पहले हार्ट बना रही हूँ। इस हार्ट को आप ऐसे समझिए, ये आपका हृदय है, छोटा सा मुट्ठी जितना हृदय, ठीक है, बचपन में जैसे खिड़कियां बनाया करते थे वैसा हृदय है। इस हृदय के अंदर रक्त आया कैसा है, ये मैं थोड़ा सा स्काई ब्लू वाला रक्त ले रही हूँ। इस रक्त का मतलब है कैसा, ये है इम्प्योर ब्लड। ये आया कहाँ, आपके ऊपर वाले खाने में, और इस ऊपर वाले खाने का नाम क्या है, अब तो आपको रट गया होगा, ये है आपका राइट आलिंद।
यानी कि राइट ऑरिकल है ये। अच्छा, राइट और लेफ्ट को तो हिंदी में ना लिखूँ ना, इतना तो समझ ही जाओगे, ठीक है। चलिए फिर क्या होता है, फिर यहाँ पे ना एक गेट लगा हुआ है, वो गेट ओपन होता है और गेट ओपन होके सारा का सारा ब्लड इम्प्योर वाला वो नीचे आ जाता है, यानी कि राइट वेंट्रिकल में आ जाता है, यानी कि नीचे वाले निलय में आ जाता है, ठीक है। जब इस निलय के अंदर पहुंचा तो निलय के अंदर भी प्रेशर बहुत ज़्यादा हो गया। जैसे ही प्रेशर हुआ, यहाँ पे जो आपका एक ट्यूब लग रही है, जो आपकी एक आर्टरी लग रही है, उसके ऊपर भी तो एक गेट बताया था मैंने, एक फाटक बताया था, वो फाटक खुल जाता है और जो ब्लड है ना वो कहाँ पहुँच जाएगा, वो पहुँच जाएगा आपके लंग्स के पास। कहाँ पहुँच जाता है, आपके लंग्स के पास पहुँच जाता है। अब ये लंग्स क्या करेंगे, लंग्स वो सब जो आपका ये जो रक्त था जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड मिली थी उसको चेंज करेंगे और उससे कार्बन डाइऑक्साइड ले लेंगे और अपना ऑक्सीजन उस लंग्स के, लंग्स के द्वारा क्या कर दिया जाता है, ब्लड को दे दिया जाता है। अब ब्लड का कलर कैसा हो जाता है, एकदम ब्राइट रेड हो जाता है, एकदम चमकीला रेड हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर ऑक्सीजन आ चुका है, ठीक है। अब क्या हुआ, ये जो ऑक्सीजन वाला ब्लड है ये लंग्स से आया और एक धमनी लेके आएगी, एक शिरा लेके आएगी। शिरा का नाम क्या होगा, पल्मोनरी शिरा, यानी कि फुफ्फुसीय शिरा होगी ये। ये फुफ्फुसीय शिरा कैसा रक्त लेके आ रही है, रेड कलर से बनाया है तो कैसा रक्त लेके आ रही है ये, ये लेके आ रही है, ये लेके आ रही है आपका आ, कैसा रक्त, प्योर रक्त, ऑक्सीजन वाला रक्त, ठीक है। कहाँ लाके डाला इसने, ये डाला इसने यहाँ पे लेफ्ट आलिंद में, ठीक है, यानी कि बाएं आलिंद में लाके डाला। प्रेशर ज्यादा हो गया इस आलिंद में, ढक्कन खुला, दरवाजा खुला, दरवाजा खुल के ब्लड सारा आ गया यहाँ नीचे राइट निलय में आ गया, राइट वेंट्रिकल में आ गया, ठीक है। अब राइट वेंट्रिकल से कहाँ चलेगा ये, फिर से यहाँ प्रेशर ज्यादा हुआ, अब जाएगा कहाँ ये, ऑर्टा में, ठीक है। ये कहाँ जाएगा अब, ऑर्टा के अंदर जाएगा। चीज समझ में आई, इतनी बात सभी को समझ में आई? अब बताएंगे नीरज पांड, विनोद कुमार जी, समझ में आया अब आपको? जल्दी से बताएं। एक मिनट, किसका आंसर दो, आंसर दो, एक सेकंड। बबलू जी, अच्छा आपका क्या सवाल है, एक मिनट रुकिए रुकिए, क्या है आपका सवाल? स्टारफिश में कितने हार्ट होते हैं? अच्छा बबलू जी, स्टारफिश के अंदर ना कोई हार्ट नहीं होता, स्टारफिश के अंदर कोई हृदय नहीं होता, उसके अंदर सिर्फ तंत्रिका तंत्र होते हैं, उसके अंदर सिर्फ न्यूरॉन्स होते हैं जिनके हेल्प से वो अपना पूरा कंट्रोल सिस्टम चलाती है, ठीक है। अरे भाई साहब क्यों हो निखिल मेहरा जी, क्या बात है भैया, क्यों हो डिप्रेशन में? डिप्रेशन में नहीं रहना, अपने दोस्तों से मम्मी पापा से बात करो। दिल जैसा होता है हार्ट, अरे दिल ही तो हार्ट है। चलो ठीक है, अब आपको समझ में आ गया बच्चे?
संध्या जी समझ में आ गया, ओके ओके ठीक है नीरज जी। चलिए तो अभी सबको इतनी बातें समझ में आ चुकी हैं। अब हम आगे चलते हैं, आगे ज़रा देखते हैं किसको कि जो हमारे हार्ट की मैंने इतनी सारी फंक्शनिंग बताई, इसको जैसे अभी मैंने बताया मोटर की तरह काम करता है, लेकिन मोटर के अंदर एक्चुअल में तो एक वो होता है ना, उसको एनर्जी मिलती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिलती है, जिसके थ्रू वो जो है पानी को पंप कर देता है। लेकिन हार्ट में ऐसा क्या है जो उसको पंप कर देगा? तो हार्ट के अंदर भी क्या है, एक ऐसा डिवाइस लगा होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, एस ए एन बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको हम? सेनो आर्ट्रियम नोड बोलते हैं। गुच्छा होता है, जो गुच्छा इसको इलेक्ट्रिकल चीज़ें देता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी देता है। अब देखो इसको समझते हैं, अभी किसी बच्चे ने पेस मेकर पूछा था ना, वही बताऊंगी अभी। तो यहाँ पे देखो आप इस डायग्राम को देखेंगे, यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये ये वाला जो जगह है ऊपर, जो हमने यहाँ ऐसे आलिंद बनाया था ना ऊपर वाला राइट हैंड साइड पे, तो यहाँ पे ना इस जगह एक गुच्छा है और इस गुच्छे को हम क्या बोलते हैं, एस ए एन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एस ए एन बोलते हैं। और इस एस ए एन से क्या हुआ, एक सिग्नल निकला और इस सिग्नल ने क्या किया, ऊपर वाला ये जो पूरा आलिंद है ना, इसको सिग्नल दिया कि भैया सिकुड़ जा, एकदम ऐसे सिकुड़ जा, कॉन्ट्रैक्ट हो जा, तो ये सिकुड़ जाता है। ठीक है, ये क्या होता है, पूरा सिकुड़ जाता है। और जैसे ही सोचो ज़रा, ये वाला, जैसे सोचो ज़रा, अगर ये वाला जो सेक्शन है यहाँ पे, ये जो एस ए एन है, अगर इसने इसको सिग्नल दिया सिकुड़ने के लिए, तो ये जो आपका पूरा ऐसा हार्ट था ये क्या हो जाएगा, पिचक जाएगा। ठीक है, पिच का मतलब एकदम स्क्वीज हो गया, स्क्वीज होते ही ये दोनों फाटक खुल जाएंगे ना, मैंने बोला था ना प्रेशर आता है, प्रेशर आने की वजह से क्या होगा, ये फाटक खुल जाएगा और ब्लड आया यहाँ, ठीक है, ब्लड आया यहाँ नीचे निलय में, दोनों जगह एक साथ आ रहा है, इधर से दोनों जगह फाटक खुले, दोनों का ब्लड नीचे एक साथ आ गया। अब ये जो नीचे दोनों जगह ब्लड एक साथ आ गया, अब क्या होगा, जो ये वाली नोट थी ना, इसने सिग्नल एक और भेजा था, किसको भेजा था, नीचे वाले सिग्नल, नीचे वाले रूम्स को कंट्रोल करने के लिए भी एक सिग्नल भेजा था और उसको हम बोलते हैं ए वी एन। अब ए वी एन आपसे पेपर में नहीं पूछा जाता तो इसको मत याद रखना, आपके पेपर में एस ए एन पूछा जाता है तो आप सिर्फ एस ए एन याद रखेंगे। ठीक है, तो एस ए एन ने सिग्नल भेजा, उससे क्या होगा, नीचे वाला ये जो वेंट्रिकल है ना, ये भी क्या होता है, ये भी स्क्वीज होता है, ये भी पिचकेगा। पिचकने से क्या होगा, अब सोचो यहाँ पे कौन सी आपकी दो धमनियाँ थी, एक थी आपकी यहाँ से निकलती हुई धमनी, एक थी आपकी यहाँ से निकलती हुई धमनी, जो आपको एक्चुअल में हार्ट में इधर लोकेटेड होती है। ठीक है, पर मैंने सिंप्लीफाइड डायग्राम में उन्हें नीचे दिखाया था। तो अब सारा ब्लड कहाँ जाएगा, इसके अंदर जाएगा। ठीक है, इसके अंदर जाएगा ये। ठीक है, और ये क्या हुआ, ये आपका ब्लड पूरा पंप हुआ किसमें, आर्टरीज में पंप हो गया, हृदय से बाहर गया ऑर्गन्स के पास, इधर से गया लंग के पास, इधर से गया बॉडी के डिफरेंट अदर पार्ट्स के पास। ठीक है, अब इस चीज़ को ज़रा ना यहाँ पे गौर से समझिएगा। इधर ये काफ़ी तेज़ होगा। तो ये देखिए इधर से इधर गया सिग्नल, तो पहले जब इधर सिग्नल आया ऊपर वाला सेक्शन पिचक गया, उसके पिचकते ही क्या हुआ कि नीचे सारा ब्लड आ गया, ब्लैक कलर का ब्लड जो दिख रहा है ना वो आ गया। फिर उसके बाद क्या होगा, फिर ये जो ये वाला जो सिग्नल है, सेकंड नंबर का जो सिग्नल है, ये सिग्नल आता है, ये पूरा पिचक जाता है ऐसे पिचका, और पिचकने से क्या हुआ, ये और ये आर्टरी खुल गई, ब्लड आपका इनके अंदर चला गया और आपका हार्ट से बाहर ब्लड चला जाता है, इतने फिर पीछे से और ब्लड आ जाता है, ठीक है। तो ये है क्या पूरा, ये है पूरा हार्ट का वर्किंग, ठीक है। आपका जो हार्ट है वो अंदर से कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है, ठीक है। ऊपर है आपके आलिंद, पहले वो पिचकते हैं, फिर उसके बाद नीचे जो निलय है वो पिचके जाते हैं, ठीक। अच्छा, अब यहाँ पे इस चीज़ को ना आप ऐसे समझिए, आप पहले इन सब चीज़ों को ऐसे समझिए कि ये सब क्या है। किसी को कोई और डाउट आ रहा है अभी इसमें कि जो हमारा जो हार्ट है उसके अंदर कैसे आलिंद और निलय सिकुड़ रहे हैं, जल्दी से मुझे बताइए। अगर मैं हार्ट के वेट की बात करूं तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हार्ट का जो वेट है जो आपने नीरज पांडे जी पूछा है वो लगभग 300 ग्राम का होता है, ठीक है, 300 ग्राम के आसपास होता है। ऐसे नोड का काम क्या है, ऐसे नोड जो है, अभी देखो मैंने क्या दिखाया है, ये जो पूरा सिग्नलिंग हो रही थी यहाँ पे, जो ये जो सिग्नलिंग हो रही है, जिस सिग्नल के थ्रू ये जो है आपस में इधर ये चिपक रहे हैं, ये कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं, वो किस, वो सिग्नल कौन दे रहा है, वो कंट्रोलिंग सेंटर कौन है, वही तो ऐसे नोड है, ठीक है। हाँ जी, heart is made up of cardiac muscles, बिल्कुल। हार्ट किससे ढका होता है वहां तक, अरे एक एक स्टेप ना आगे चल रहे हो आप लोग हैं। चलो, हार्ट किससे ढका होता है, तो यहाँ पे देखो ये जो हार्ट है ना, इस हार्ट के आसपास पूरे में एक मेम्ब्रेन होती है, एक इसके ऊपर एक झिल्ली लगी होती है जिसको पेरिकार्डियम बोलते हैं। पहले ही पूछ लो सारी चीजें ताकि जो है ना तेज चले और बाकी सारे बच्चों को ना आए। जल्दी से बताएं। हृदय वर्णी लिक्विड, हृदय आवरणी लिक्विड, अच्छा नहीं, हृदय आवरणी लिक्विड नहीं बोलते इसको, हम वो बोलते हैं, हाँ पेरिकार्डियम लिक्विड, शायद हिंदी इसकी यही होगी, कंफर्म मुझे नहीं पता, इतना ज़्यादा हिंदी का नहीं ध्यान मुझे, ठीक है।
ठीक है, एस ए नोड समझ में आ गया, 300 ग्राम, ठीक है। तो अभी सभी स्टूडेंट्स मुझे बताएंगे इतनी बातें समझ में आई। तो इसके आसपास एक जो झिल्ली है, जो आवरण है, उसको क्या बोलते हैं? पेरिकार्डियम। पेरी मीन्स क्या? पेरी मीन्स पूरा पेरीमीटर। आपने कभी मैथ्स में पढ़ा होगा ना कि आपका एक पूरा का पूरा एक फील्ड है, एक घर है, अगर उसके आसपास आपको पूरा उसका एरिया नापना है, एरिया नहीं पेरीमीटर नापना है, तो आप क्या करते हो, साइड में मतलब पूरे देखते हो, एक धागा लेके चले और उसके आसपास नाप दिया। तो पेरी का मतलब क्या, उसके अराउंड, उसकी सराउंडिंग, है ना। इसी तरह से यहाँ पे पेरी का मतलब क्या, सराउंडिंग। और कार्डियम मीन्स क्या, अभी कार्डियम पूरा बताया था ना कि जहाँ पे भी कार्डियक वर्ड आए उसका मतलब क्या है, हृदय है, ठीक है। तो पेरिकार्डियम मीन्स हृदय के आसपास का आवरण, ठीक है। <clears throat> जल्दी से बताएं और कोई डाउट है? Human Heart के अंदर कितनी मसल्स हैं, मुझे इस बारे में नहीं पता। अ, निखिल, निखिल जी। चलिए फिर आगे चले, इतनी चीज़ें समझ में आ गया। अरे आपका तो रिवीजन चल रहा है, लेकिन नीरज जी बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं ना जिनको नहीं पता। हाँ, टेंशन में कितनी बार धड़कता है, more than 72 times a minute, ठीक है। चलो अच्छा, नेक्स्ट चीज़ की यहाँ पे तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट चीज़ क्या आती है हमारी कि ये जो हमारा हार्ट है यहाँ पे इसको बहुत, ये पिछली वाली जो आपकी वो थी जीआईएफ थी वो बहुत ज़्यादा फास्ट थी। यहाँ पे देखिए क्या हुआ, पहले ऊपर वाला सेक्शन जो है वो दोनों पिच के, ये वॉल्व्स आपकी खुली, इनके खुलने पे वेंट्रिकल में सारा ब्लड आया, फिर ये वॉल्व्स खुलती हैं और ये वॉल्व्स खुल के आपका ब्लड यहाँ चला जाता है, ठीक है। Understood, okay, very good, very good. हाँ, 600 कुश, कुश ऋतिक जी पूरी बॉडी के अंदर होती है, सिक्स फिफ-, सिक्स फाइव नाइन, ठीक है। पूरी बॉडी के अंदर 600 प्लस होती है, हार्ट के अंदर नहीं होती, हार्ट की एक्चुअल नहीं पता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं कि गुड आफ्टरनून शत्रुघ्न शर्मा जी। चलिए तो यहाँ पे आगे, आगे जब मैं बात करती हूँ कि एस ए एन जो होता है ना, जो मैंने एस ए एन की अभी आपको बात बताई, उसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को हम पेस मेकर बोलते हैं। इसी को हम क्या बोलते हैं, पेस मेकर बोलते हैं। पेस मेकर का मतलब क्या है, ये आपके हार्ट के अंदर एक ऐसा नोड है जो नोड क्या करता है, जो नोड आपके हार्ट को सिग्नलिंग भेजता है, ठीक है। यही आपके हार्ट के पूरी, अ, इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइडर है, तो इसीलिए इसी को क्या बोलते हैं हम, पेस मेकर बोलते हैं। या फिर एक और नाम पूछ लिया जाता है पेस मेकर का, वो है हृदय का हृदय, यानी कि heart, heart of the heart किसे बोलते हैं, तो उसमें भी आप क्या बोलेंगे आंसर, एस ए एन होता है, ठीक है, इसको एस ए एन होता है। बिल्कुल सही कुश ऋतिक जी, I support you, आपने जो बात बोली है बिल्कुल सही बोली है, ठीक है। एंड निखिल भाई प्लीज़ इस चीज़ को ज़रा, जो कुश, कुश ऋतिक जी ने जो बात बोली है इस चीज़ को आप थोड़ा ध्यान रखिए, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट यहाँ पे आपने वर्किंग ऑफ हार्ट समझ ली कि आपका हार्ट कैसे काम कर रहा है, क्या हुआ, आपके एस ए एन ने सिग्नल भेजा तो सिग्नल भेजते ही आर्ट्रियम क्या हुए, वो पिचक गए। फिर उसके बाद ये जो नीचे सिग्नलिंग गई उसको आपको नाम ध्यान नहीं रखना, एवीएन का नाम ध्यान नहीं रखना। फिर क्या होगा, नीचे वाला जो आपका वेंट्रिकल है वो पिचकते हैं, ब्लड जाता है किसमें, अलग अलग आर्टरीज में चला जाता है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे ये पूरा का पूरे फंक्शनिंग इसको लिखी हुई है, आपको पीडीएफ के अंदर मिल जाएगी जब आप पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे, ठीक है। आपको ये सिंस सारी चीज़ें समझ में आ चुकी है। तो अब हम आगे चलते हैं कार्डियक सर्कल के, कार्डियक साइकिल यानी कि हृदय चक्र के बारे में बात करेंगे, ठीक है। अच्छा, मीजोडर्म क्या है? देखो नीरो नीरज पांडे जी, जब हम बात करते हैं ना किसकी, कोई भी एक जब बेबी बनता है यानी कि कोई भी एक जो एम्ब्रियो बनता है तो वो तीन लेयर्स में बनता है, ठीक है। जब वो माँ के गर्भ में होता है तो प्लासेंटा के अंदर वो तीन लेयर्स के अंदर डेवलप होता है। तो उसमें आपकी तीन जो लेयर्स होती हैं, पहली हो पहली होती है एंडोडर्म जो बिल्कुल आंतरिक होती है, दूसरी होती है मीजोडर्म जो माध्य माध्यमिक होती है, और तीसरी होती है एक्टोडर्म। इसको मैं कुछ ऐसे समझाती हूँ, आपने कभी पंखे देखे होंगे तो जब जब कभी पंखा पहली बार बना होगा, पहली बार क्या किसी भी इंडस्ट्री में मान लीजिए पंखे बन रहे हैं, तो क्या किया होगा, पहले सारे ऑर्गन्स इकट्ठे किए होंगे, यानी कि पहले सारे कंपोनेंट्स को इकट्ठा किया होगा, ठीक है। तो वो जो कंपोनेंट्स बनाए यानी कि रेजिस्टेंस लेके आए, रजिस्टर लेके आए, कैपेसिटर लेके आए, वो सब क्या हुआ, कॉइल लेके आए, ये सब हुआ आपका क्या, आपने सामान को इकट्ठा किया। फिर उसके बाद आता है आपका मीजोडर्म। मीजोडर्म की जब हम बात करते हैं, <clears throat> पीयूष कुमार जी आपको उस पर मिल जाएगी, Exampuर ऑफिशियल ऐप पे भी मिल जाएगी और शायद टेलीग्राम पे भी चल रही है, चल रही है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे हम मीजोडर्म की बात करते हैं। तो मीजोडर्म मीजोडर्म आपको समझ में आया क्या किया आप, सॉरी एंडोडर्म आपको समझ में आया, आपने सारे कंपोनेंट्स को इकट्ठा कर लिया। मीजोडर्म में क्या करेंगे, वो जो फैन था उसके सारे कंपोनेंट्स को जोड़ा, एक एक कंपोनेंट को तारों के द्वारा जोड़ा गया, वो हुआ मीजोडर्म का काम। और लास्ट में क्या पंखे को वैसे ही नहीं दे सकते ना कि जो है सारा का सारा चलो जी कंपोनेंट्स जोड़ के दे दिए, इसको एक बाहरी आवरण देने की ज़रूरत है, नहीं तो किसी को करंट लग सकता है, उसमें से कोई कंपोनेंट गिर सकता है, है ना, और उसमें धूल मिट्टी ज़्यादा जाएगी, तो इसके लिए एक बाहरी आवरण दे दिया जाता है जिसको एक्टोडर्म बोलते हैं। तो इसी तरह से मनुष्य का शरीर भी है, सबसे पहले सारे ऑर्गन्स को इकट्ठा किया गया, यानी कि हृदय बना, ब्रेन बना, लीवर बने, ये सारी चीज़ें बनी। फिर उसके बाद इनको कनेक्ट किया, बोन्स से कनेक्ट किया, ब्लड से कनेक्ट किया, ठीक है। फिर लेकिन ऐसे ही कंकाल तो दे नहीं सकते थे ना बाहर, कंकाल और मसल्स वाला इंसान, तो उसमें इन्फेक्शन हो जाता, वायरस ज़्यादा जल्दी अटैक करते, तो इसलिए एक स्किन की लाइनिंग बना दी, वो एक्टोडर्म हुआ, ठीक है। तो ये तीन लेयर्स होती है जिनको ट्रिप्लोब्लास्टिक लेयर्स बोलते हैं। चलिए, हार्ट कब रिलैक्स करता है, अभी देखो उस तक भी पहुंच रहे हैं, जहाँ पहले एक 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 स्टेप से चलेंगे, ठीक है।
नेक्स्ट नेक्स्ट यहाँ पे बात आती है कि कार्डियक साइकिल क्या है, हृदय चक्र क्या है। आप सभी को पता होगा जब आप अपनी नब्ज को नापते हैं तो आपको बहत्तर बीट्स पर मिनट मिलती हैं जब आप अपनी नब्ज को नापते हैं, है ना। तो वो जो नब्ज को नापने वाला जो बहत्तर बीट्स पर मिनट है, इनका मतलब क्या है? इनका मतलब ये है कि आपका जो हृदय है वो 60 सेकेंड्स में एक मतलब बहत्तर बार वो कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स हुआ, ठीक है। इसी चीज़ को हम हृदय चक्र या कार्डियक साइकिल बोलते हैं। अब इसमें देखो, इसको कंट्रोल कौन करता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, बहुत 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 इंपॉर्टेंट पूछा गया है आप लोगों के एग्जाम्स में कि ये जो आपका कार्डियक साइकिल है इसको कौन कंट्रोल करता है। तो आप लोग क्या आंसर करेंगे, इसको मेड्यूला ऑब्लोंगेटा कंट्रोल करता है। कौन कंट्रोल करता है? मेड्यूला ऑब्लोंगेटा इसको कंट्रोल करता है, ठीक है। अच्छा, कुछ हार्मोन्स का भी रोल होता है लेकिन आपके पेपर में पूछा नहीं जाता। थायरॉक्सिन आपका थायराइड ग्लैंड से निकलता है और एड्रेनालिन आपका कहाँ से निकलता है, अभी बताऊंगी, रुक जाओ, कब कब वो करता है, रुक जाओ अभी, ठीक है। तो आपका जो एड्रेनालिन है वो आपका कहाँ पे रेस्ट करेगा? एड्रेनालिन जो होगा ये आपका किडनी के ऊपर जो आपका एक ग्लैंड है एड्रेनल ग्लैंड, उसके अंदर मिलता है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट चीज़ की बात जब हम करते हैं कि इसकी साउंड जो हम सुनते हैं, हमारा हार्ट धड़क रहा है, किससे सुनते हैं हम? स्टेथोस्कोप से सुनते हैं, जिसको हिंदी में आला बोलते हैं, ठीक है। तो वो जो आला है उसको और क्या बोला जाता है, उसको पीसीजी या फिर फोनोकार्डियोग्राम बोला जाता है। क्या बोलते हैं इसको? पीसीजी या फिर फोनोकार्डियोग्राम बोलते हैं, ठीक है। ध्यान रखिएगा, हृदय की जो ध्वनियां हैं उसको हम किससे किससे सुनते हैं, तो वो है आपका फोनोकार्डियोग्राम या फिर स्टेथोस्कोप। फर्रुख खान जी, मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ इसके बारे में, ठीक है। आप वीडियो को जब खत्म हो जाए तो पीछे करके देख लेना, ठीक है। चलिए अब हम आगे चलते हैं। अरे भैया इसको क्या हिंदी में बताऊं, हिंदी में आला ही बोलते हैं। आगे हम बात करते हैं टाइमिंग की, कि टाइमिंग मतलब क्या, कितना जो हार्ट पूरा एक पंप हुआ वो पूरे का पूरी एक पंपिंग कितनी देर में हो गई। तो आपको पता है 60 सेकेंड के अंदर बहत्तर बार होता है, 72 टाइम्स, ठीक है। तो एक सेकेंड में मतलब अगर बहत्तर बार वो पूरा का पूरा 60 सेकेंड्स में धड़क रहा है तो बताओ कि एक बार कितने में धड़का, आप क्या करोगे, 60 बाई सेवेंटी टू कर दोगे ऐसे, तो वो क्या हो जाएगा, आपको वैल्यू क्या मिलेगी, पॉइंट एट सेकेंड की वैल्यू मिलेगी। यानी कि आपका जो पूरा का पूरा कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन हो रहा है ना, <clears throat> ये क्या होता है, ये आपका सिक्सटी सेकेंड, पॉइंट एट सेकेंड में एक बार हो जाता है। और जब ये एक बार पॉइंट एट सेकेंड में जब ये कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करता है ना, तो सत्तर एम एल ब्लड को पंप कर देता है, ठीक है। अगर सत्तर पॉइंट एट सेकेंड में सत्तर एम एल ब्लड को पंप कर रहा है तो बताइए पूरे के पूरे आपके एक मिनट में, यानी कि देखो एक बार में उसने सत्तर एम एल किया, तो बताओ बहत्तर बार में कितना करेगा, five zero four zero M L करेगा, जो लगभग पाँच लीटर के बराबर होता है। इसी चीज़ को हम कार्डियक आउटपुट बोलते हैं। अभी बहुत सारे बच्चों के मन में सिस्टोल और डायस्टोल आ रहा होगा, <clears throat> वहां तक भी पहुंच रहे हैं, पहले इतने को समझिए। <clears throat> तो ये आप <clears throat> sorry, ये जो आपका कार्डियक आउटपुट होता है ये क्या है, आपका जो एक स्ट्रोक में कितना वॉल्यूम जाता है, सत्तर एम एल जाता है। उस सत्तर एम एल का बहत्तर बार यानी कि एक मिनट में कितना आउटपुट जाता है, पाँच लीटर जाता है। और आपने जब ब्लड किया होगा तो <clears throat> तो ये क्या होगा आपका, तो ये क्या होगा आपका, इतना ही तो ब्लड हमारे शरीर के अंदर अप्रॉक्सीमेटली अवेलेबल होता है, ठीक है। तो एक सेकंड में आपका जो ब्लड होता है वो पूरा, वो एक मिनट में आपका पूरा का पूरा शरीर का ब्लड जो है वो हार्ट से होके चला जाता है। अब यहाँ पे बात आती है कि सिस्टोल और डायस्टोल क्या होता है। तो सिस्टोल की जब मैं बात करती हूँ तो आपके सिस्टोल, हिंदी में भी सिस्टोल लिखेंगे तो आपका जब हार्ट संकुचन होता है उसका, जब आपका हार्ट सिकुड़ता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ हार्ट को बोलते हैं हम सिस्टोल, ठीक है। और रिलैक्सेशन, जब वो रिलैक्स हुआ, अब देखो इसमें भी ना साउंड्स आएंगे वो बताऊंगी। जब वो रिलैक्स होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, डायस्टोल बोलते हैं। जब वो एकदम आराम करने लग जाता है तो उसको हम डायस्टोल बोलते हैं, ठीक है। <clears throat> मधुर उपाध्याय जी, समझ नहीं आया मुझे, क्या पूछा आपने, जल्दी से मुझे बताएंगे कि जो है इतनी बातें समझ में आई? नहीं जी, मुझे कोविड नाइन्टीन नहीं हुआ है, मैं अभी हेल्दी एंड साउंड हूँ, बस वो है थोड़ा सा गले में खराश आ गई है। चलिए, तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता रही थी कि आपका जो हार्ट है वो जब उसका जब संकुचन होता है उसको हम सिस्टोल बोलते हैं, और जब उसका आ, वो क्या बोलते हैं रिलैक्स करता है तो उसको हम डायस्टोल बोलते हैं। अब आपको हार्ट के अंदर ना दो साउंड सुनाई देती हैं, लब और डब, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, लब और डब बोलते हैं। तो ये जो लब और डब है ये क्या है, देखो यहाँ पे हमने दो वॉल्व्स देखी थी, दो आपने क्या देखे थे, फाटक देखे थे, जिनको हम क्या बोल रहे थे, ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड बोल रहे थे। ये जो फाटक है जब ये बंद होते हैं, जब ब्लड यहाँ से यहाँ चला जाता है तो जब ये फाटक बंद हो जाएंगे, जब ये ब्लड इधर आ जाएगा, वेंट्रिकल में आ जाएगा, निलय में आ जाएगा, ठीक है, तो तब आवाज़ आती है कैसी, लब की आवाज़ आती है, ठीक है, कैसी आती है, लब की आवाज़ आती है। फिर उसके बाद क्या होगा, फिर जब यहाँ पे संकुचन होगा तो आपका ब्लड कहाँ जाएगा, ब्लड आपका इन धमनियों में जाता है। तो जब धमनियों में चला जाता है तो धमनियों के मुंह पे जो वॉल्व लग रही थी, जिनको हम अर्धचंद्राकार वॉल्व या फिर सेमी लूनर वॉल्व बोलते हैं, वो क्या होती हैं, वो भी आपकी बंद हो जाती हैं। तो इस, उस टाइम पे आवाज़ कौन सी आती है, डब की आवाज़ आती है। कौन सी आवाज़ आती है, डब की आवाज़ आती है। चीज़ समझ में आई? तो जब आपके हार्ट के अंदर ये बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड बंद हुए तो इसको हम लब बोलते हैं। जब आपकी यहाँ वाली ये जो आर्टरीज की जो वॉल्व है, जब वो फाटक बंद होते हैं तो उसको हम डब की आवाज़ बोलते हैं। ठीक है, सबको समझ में आ गया होगा। ओके यस मैम समझ गए, ओके वेरी गुड। अरे भैया बताओ तो सही, मुझे जो है ना, देखो जब पढ़ा रही होती हूँ तब ऐसा तो है नहीं कि जो मैं पढ़ाऊंगी तो बिना स्क्रीन पे देखे आ, आपके कमेंट्स देख लूँगी, ऐसा नहीं होता ना। देखो जब पढ़ा रही हूँ तो मेरा फोकस सारा इसी स्क्रीन पे है, ठीक है। और जब मैं बोलती हूँ कि हाँ अब मैं आपके कमेंट्स देख रही हूँ, तभी तो कमेंट्स देखूंगी, उससे पहले आप लोग मैम आंसर दो, आंसर दो, आंसर दो, ऐसे करोगे तो भैया फिर किसी का आंसर नहीं मिलने वाला, ठीक है। तो अभी पहले मुझे जल्दी से बताएंगे लब डब की साउंड होती है हमारे हार्ट में, ये आपको समझ में आया कि नहीं आया? हाँ जी बिल्कुल सही राजा आकाश जी, बिल्कुल आप लोग अपने आ, उसके ऊपर फोकस कीजिए, क्या बोलते हैं, टॉपिक्स के ऊपर फोकस कीजिए। विक्स वगैरह जो है ना बहुत ही रेयर केसेस में लेनी चाहिए, ऐसा नहीं कि थोड़ी बहुत खिचखिच हुई जो और क्या करना चाहिए हमें विक्स ले लेनी चाहिए, नहीं। गार्गल कीजिए, गरारे कीजिए, इससे क्या होगा जो अंदर कुछ भी चीज़ें हैं ना वो बाहर निकलेंगी, अगर कुछ भी गंद चला गया है, कुछ भी चीज़ चली गई वो सब बाहर निकलेगा, ठीक है। समझ गए हैं, समझ गए हैं, यस वेरी गुड। बबलू जी क्या सवाल है आपका? One more medulla, one more medulla means, अच्छा एक बार और मेड्यूला वाला बता दूं तो मेड्यूला देखो अभी हमने अपना ब्रेन नहीं किया। जब हम ब्रेन के बारे में बात पढ़ेंगे ना तो ब्रेन में देखेंगे ब्रेन के अंदर तीन भाग है, पहला है फोर ब्रेन, दूसरा है मिड ब्रेन और फिर लास्ट में है कौन सा आपका हाइंड ब्रेन। हाइंड ब्रेन के फिर तीन पार्ट हैं, तो उसमें से वो वाला पार्ट जो आपकी रीढ़ की हड्डी में कंटिन्यू होता है उसको मेड्यूला ऑब्लोंगेटा बोलते हैं, और उसी के द्वारा हमारे जो ज़्यादातर ज़्यादातर इनवॉलेंट्री एक्शंस हैं, यानी कि जो अपने आप हो रहे हैं, स्वैच्छिक जो कार्य हैं वो इसी के द्वारा किए जाते हैं कंट्रोल, ठीक है। हाँ नहीं सूरज प्रजापति जी, जब आपका ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड फाटक खुल बंद होते हैं तो उस टाइम पे लब, और जब आपके आर्टरीज वाले जो आपके ऑर्टा थे ना, धम धमनियों वाले जो आपके वॉल्व थे, उनके मुंह पे जो वॉल्व लगे हैं, जब वो बंद होते हैं तब डब की आवाज़ आती है, ठीक है, खुलने पर नहीं होता, ठीक। ये अक्सर बच्चे कंफ्यूजन में होते हैं कि जो है आ, लब और डब कब होता है, ठीक है। Very good very good Kush Hrithik ji, बहुत ज़्यादा प्राउड फील कर रही हूँ, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है मेरे आप जैसे छोटे भाई बहन है।
एक मिनट मैम, आप navy का कोर्स करा रहे हैं? हाँ जी बिल्कुल, मैं navy का कोर्स करा रही हूँ। और राहुल कुमार जी बिल्कुल केमिस्ट्री भी आएगी navy में, ठीक है। Thank you so much Anand भार भरंगर जी। नहीं बारिश नहीं आई है, आपके यहाँ आ गई होगी, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे हम बात करते हैं किस चीज़ की, कि ये जो आपका हार्ट है इसकी जो एक्टिविटी है उसको हम किससे नापते हैं। तो हार्ट की एक्टिविटी को नापा जाता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम से, ठीक है। कार्डियो का मतलब हृदय, ठीक है, ग्राम का मतलब मशीन जो नापने का काम कर रही है, और इलेक्ट्रो का मतलब इलेक्ट्रिक, ठीक है। तो आपकी एक वैद्युत गतिविधियों को जो हार्ट के अंदर जितने भी सिग्नलिंग हो रही है ना, एस ए एन जो पेस मेकर है वो काम करवा रहा है, तो वो जो काम जो करवा रहे हैं वो ढंग से हो रहे हैं कि नहीं हो रहे, तो वो कौन नापता है? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम नापता है। इसको इन्वेंट किसने किया था? विलियम इंथोवम ने किया था। किसने किया था? विलियम इंथोवम ने किया था। और नेक्स्ट चीज़ क्या कि आपने कुछ इस प्रकार की वो देखा होगा, इस प्रकार का एक ग्राफ देखा होगा, तो ये ईसीजी के द्वारा ही, ईसीजी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम के द्वारा निकाला गया ग्राफ है, ठीक है। चलिए मनोज बघेल जी, मेरी रोज़ाना जो क्लास होती है वो सुबह साढ़े ग्यारह बजे लगती है। सुबह साढ़े ग्यारह बजे आपको Exampuhr Defence Warrior चैनल, ध्यान रखिएगा Defence Warrior चैनल पे मिलेगी, मेन चैनल पे नहीं आती मेरी क्लास, ठीक है। तो Defence Warrior चैनल पे है मेरी क्लास, ठीक। अच्छा, और शाम को साढ़े सात बजे टेस्ट होता है। तो आपको ये बात अच्छे से समझ में आ गई होगी कि यहाँ पे आपको ध्यान क्या रखना है, ईसीजी की फुल फॉर्म और किसने ढूंढा था, विलियम इंथोवम ने ढूंढा था, ठीक है। मेरी फर्स्ट क्लास है एयरफोर्स। एयरफोर्स में बच्चे मधुर जी ये नहीं आता, biology नहीं आ रही है अगर आप एक्स वाई ग्रुप की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन हाँ अगर आप लोग एयरफोर्स में एफ कैट की तैयारी कर रहे हो तो उसके अंदर आता है आपका biology, ठीक है। तो टाइम टेबल आप एक बार जो है ना, टाइम टेबल की एक अलग से वीडियो बनी हुई है, आप उसमें देख लीजिए। अब यहाँ पे बच्चे लास्ट चीज़ देखेंगे सभी, क्या? ब्लड प्रेशर। आप सभी ने सुना होगा ब्लड प्रेशर के बारे में। तो ब्लड प्रेशर क्या होता है? ब्लड प्रेशर के लिए आपने एक ऐसी पुराने ज़माने में आती थी खैर ये मशीन, अब तो हमारे पास मशीन्स एकदम इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स आ गई हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो आपकी मशीन्स हैं ब्लड प्रेशर को नापने की, इसमें क्या होता है, इसमें ना ये जो येलो कलर का पोर्शन दिख रहा है ना यहाँ पे आपको, ये ये क्या है, यहाँ पे आपका मरकरी होता है, एच जी मरकरी होता है, जैसे आपके थर्मोमीटर के अंदर होता है, ठीक है। उसी मरकरी के प्रेशर, मरकरी के द्वारा प्रेशर को नापा जाता है किसके अंदर, आपकी आर्टरीज के अंदर, ठीक है, तो अब क्या होगा, जब आपका हार्ट में सिस्टोल और डायस्टोल होता है, सिस्टोल मतलब जब वो संकुचित होता है और डायस्टोल मतलब जब वो रिलैक्स होता है, तो उस चीज़ को हम क्या बोलते हैं कि हम ब्लड प्रेशर नाप रहे हैं। हमारा जो नॉर्मल ब्लड प्रेशर होता है ना वो कितना होता है, 120/80 होता है। अब 120 कब, जब सिस्टोल होता है। याद करो सिस्टोल क्या था, सिस्टोल मतलब संकुचन, एकदम आपने कॉन्ट्रैक्ट कर दिया है, पिचका दिया है, तो पिचकाओगे तो प्रेशर ऑब्वियसली धमनियों में ज़्यादा पड़ेगा ना, जब आप हाथ किसी भी चीज़ को एकदम पिचका देते हो। जैसे आपने ये इतना बड़ा बलून था और इसके साथ एक नली लगी हुई थी, ठीक है, आपने क्या किया, इसके इसको पिचका दिया तो सारा का सारा फोर्स इसमें आ जाएगा ना, नली में आ जाएगा ना, तो इस टाइम पे आपका जो प्रेशर होता है वो ज़्यादा होता है, ठीक है। और दूसरा होता है 80 जो लिखा हुआ है वो क्या है आपका, वो है आपका डायस्टोलिक प्रेशर। डायस्टोलिक का मतलब क्या कि इस टाइम पे आपका जो ब्लड है वो क्या है, वो रिलैक्स हो रहा है, तो यहाँ जो आपकी धमनियाँ हैं उसके अंदर कैसा आपको प्रेशर मिलेगा, कम प्रेशर मिलेगा, ठीक है। तो इसको हम नापते किससे हैं, इसको हम नापते हैं स्फिग्मोमैनोमीटर से, ठीक है। किससे नापते हैं, देखो मैनोमीटर आप उन्हें फिजिक्स में पढ़ा होगा कि आपका प्रेशर नापने के काम आता है, ठीक है। ये किसके काम आ रहा है, ये प्रेशर नापने के काम आता है। तो ये क्या हुआ, मैनोमीटर। और स्फिग्मोमैनोमीटर क्या, स्फिग्मो मीन्स ब्लड, तो जो आपके ब्लड के प्रेशर को नापने में काम आता है उसको हम क्या बोलते हैं, स्फिग्मोमैनोमीटर बोलते हैं। कोई डाउट? हाँ जी बिल्कुल ठीक, विलियम इंथोवम ठीक। ट्वेंटी बाई एट्टी क्या शो करता है, अभी मैंने आपको बता दिया पीयूष कुमार जी कि आपकी आर्टरीज के अंदर सिस्टोल के टाइम पे कितना प्रेशर होता है, वो होता है आपका सिस्टोलिक प्रेशर, और 80 जो दिखाता है वो क्या है आपका, वो आपका डायस्टोलिक प्रेशर बता रहा है, ठीक है। 40 क्या है आपका, पल्स रेट है, ओके। तो अभी ना यहाँ पे आप इस चीज़ को समझिए, हमारा जो एक आइडल ब्लड प्रेशर होता है ना वो कितना होता है, ये देखो यहाँ पे आपको सिस्टोलिक और डायस्टोलिक दोनों चीज़ें लिखी हुई मिल जाएंगी। ये देखिए इधर आपको सिस्टोलिक लिखा हुआ मिल रहा है, तो ये जो पूरा सिस्टोलिक है ना इसका मतलब क्या है, ये वाला जो पूरा आंकड़ा है ये आपका उस समय का है जब आपका हार्ट कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, जब आपका हार्ट संकुचित है। और ये वाला जो पूरा एरिया है ये आपका किसको दिखा रहा है, ये आपके उस सेक्शन को दिखा रहा है, आपके उस आर्टरी के प्रेशर को दिखा रहा है जिस समय आपका हार्ट क्या कर रहा है, रिलैक्स कर रहा है, ठीक है। अच्छा अभी आ, किसी स्टूडेंट ने पूछा था कि मैम हमारा हार्ट जो है वो क्या वो सोते टाइम रिलैक्स करता है? नहीं, हमारा हार्ट कभी रिलैक्स नहीं करता। कुछ लोग बोलते हैं वो जो पॉइंट एट सेकेंड के बीच में जो टाइम होता है ना उस टाइम पे रिलैक्स करता है, नहीं, वो उस टाइम पे भी रिलैक्स नहीं करता है। आपके हार्ट के अंदर इधर से इधर जो पूरा का पूरा जो ट्रांसमिशन हो रहा है ब्लड का, उसमें वो एक सेकेंड का भी रिलैक्सेशन नहीं होता। जैसे मैं अगर आपको दिखाऊं, आपको ये चीज़ दिख रही थी, इसके अंदर आपको कहीं ऐसा दिख रहा है किसी टाइम पे हार्ट ने रिलैक्स किया हो? यहाँ पे देखो, कोई ऐसा टाइम दिख रहा है जहाँ पे आपने हार्ट को रिलैक्स किया हो? नहीं, कोई ऐसा टाइम नहीं होता जब आपका हार्ट रिलैक्स करता है। आपका हार्ट 24/7 वर्क करता रहता है, नॉट इवन सिंगल सेकेंड, वो एक सेकेंड के लिए भी रुकता नहीं है। और जिस जब रुका वो तब इंसान रुक जाता है, ठीक है।
आ, सोते समय हार्ट बीट वही रहता है क्या? नहीं, सोते समय आपका हार्ट बीट जो होता है वो थोड़ा सा चेंज हो जाता है। क्यों चेंज हो जाता है? क्योंकि उस समय आपके हार्ट, आपके पूरे बॉडी के पार्ट्स को उतनी ज़्यादा एनर्जी नहीं चाहिए होती है, ठीक है। सोते टाइम आपका जो रेस्पिरेशन रेट है और जो आपका हार्ट बीट है वो थोड़ा सा लो होता है, बहुत हल्का सा, माइन्यूट, लेकिन आप उसको नॉर्मल ही बोलेंगे, ठीक है। जब वैकेंसी आएगी आप सभी को पता लग जाएगा, समझ गए हैं, बहुत बढ़िया। तो अब यहाँ पे ज़रा लो ब्लड प्रेशर और हाई ब्लड प्रेशर भी देख लेते हैं। तो लो ब्लड प्रेशर का मतलब क्या, जब आपकी एक ना नॉर्मल रेंज होती है 120 बाई एट्टी की, ठीक है, अगर उससे नीचे, अगर ये आपकी जो वैल्यू है वो 100 से नीचे चली जाए 120 की, यानी कि 120 बाई एट्टी की जगह वो 100 बाई सेवेंटी हो जाए, ठीक है, सॉरी 100 बाई सिक्सटी हो जाए, तो हम इसको क्या बोलेंगे, ये आपका लो ब्लड प्रेशर है। और लो ब्लड प्रेशर के लिए एक टर्म यूज होती है, वो है हाइपो टेंशन। टेंशन मीन्स क्या, तनाव, और हाइपो मीन्स क्या, कम। जब आपका जो शरीर के अंदर जितना आपका प्रेशर होना चाहिए ब्लड का, उतने प्रेशर से हार्ट काम नहीं कर रहा है, तो वो क्या हुआ आपका हाइपोटेंशन हुआ। और हाई ब्लड प्रेशर क्या होगा, जब आपका ये जो ब्लड की रेंज है ये 140 से ऊपर चली जाए और इधर ये जो आपकी 80 थी, 80 के बजाय ये क्या हो जाए, 90 से ऊपर चली जाए, तो अगर आपका ब्लड जो है वो वन फोर्टी बाई नाइन्टी या 90 से ऊपर जाती है तो इसको हम क्या बोलते हैं, हाइपर टेंशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, हाइपर टेंशन बोलते हैं। हाइपर मीन्स ज़्यादा और टेंशन मीन्स तनाव, ठीक है। तो अभी आप सभी को इतनी चीज़ें समझ में आई होंगी। स्टडी करते टाइम मोटिवेट कैसे रहें, प्लीज़ बता दीजिए। देखो सिंपल सी चीज़, अगर आप स्टडी कर रहे हो ना, आपको अपना टारगेट पता होना चाहिए और आप ये सोच के चलो कि आपके जो भी साथी हैं वो उस टाइम पे भी पढ़ रहे हैं, they are still reading, वो अपना पढ़ाई कर रहे हैं, वो अपने क्वेश्चंस को लगा रहे हैं, वो अपनी चीज़ों को रिवाइज़ कर रहे हैं। तो इसका मतलब क्या कि बस इकलौती यही ऐसी चीज़ होती है जिसको आपने सोचोगे तो आपको मोटिवेशन बना रहेगा। टारगेट याद रखो क्या है, क्यों करना चाहते हो इसे, क्यों भैया क्यों जाना है navy में, क्या ज़रूरत पड़ रही है, और, और कहीं चले जाओ, प्राइवेट जॉब कर लो, क्यों नहीं करनी, रीज़न पता होगा, अपने आप मोटिवेशन आएगा, ठीक है। चलिए, low blood pressure, high blood pressure आप सभी को समझ में आ गया कि नहीं आया, जल्दी से मुझे बताएं, फिर उसके बाद मैं अपनी क्लास को यहीं समाप्त करूंगी। समझ गए? ओके, पीयूष कुमार जी समझ गए हैं, बाकी स्टूडेंट्स, बाकी स्टूडेंट्स थोड़ा सा जल्दी बताएं, आ गया कि नहीं आया, जल्दी से मुझे। ओके, समझ गए, समझ गए, ठीक है। चलिए फिर अब मैं अपनी क्लास को यहीं समाप्त करती हूँ, अपनी क्लास को यहीं विराम देती हूँ। This is Purnima Gaur signing off. और हाँ, शाम के टेस्ट में आना ज़रूर याद रखिएगा। और अब मैं विदा लेती हूँ। और मेरे सभी प्यारे छोटे भाई बहनों, प्लीज़ पढ़िए और अपने इस टाइम को यूटिलाइज़ करिए। अब अच्छे से शाम के टेस्ट की तैयारी करना। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।